और इस वक्त की सबसे बड़ी खबर आप तक पहुचाएंगे इंडिया अलाइंस गटबंधन की बैठक पर बड़ी खबर सामने निकल कर आई है पीम उमिद्वार के लिए नाम प्रस्तावित किया गया सूत्रों के अवाले से बड़ी खबर आप तक पहुचा रहे हैं मंता ब बड़ी खबर आप तक को अचारे बताएंगे चलें कि इंडिया अलाइंस से जुड़ी ये बड़ी खबर है सूत्रों के हावाले से क्योंकि लगातार जो बीजेपी से लेकर के तमान जो राजुनीतिक पार्टिया है वो यह सवाल कर रही थी कि ये जो इंडिया अलाइंस ह इसका पीम उमिद्वार का आखिर चहरा कौन होगा गटबंधन की तरफ से पीम का चहरा और अब जानकारी यह है कि मंता बेनर जी ने मलिका अरजुन खडगे का नाम को आगे बढ़ाया है मौझूद सभी मेडिया के दोस्तों और जो इस हमारे इंडिया गटबंधन में जो आए हूँ वो सभी नेता लोग इस चोधी मीटिंग में अठाविस पार्टी ने हिस्सा लिया और अठाविस पार्टी के नेता लोग अपने अपने विचार को कमीटी के सामने याने गटबंधन के सामने रखा और ये खुशी की बात है सभी ने Unanimously एक होकर आगे किस डंच से गटबंधन का काम चलना चाहिए और लोकों के हित में सब मिलके किस डंच से अपने को एजिटेशन करना है या जो भी इश्यूस है इसको उठाना है तो ये सारे देश में कम से कम आट-दस मीटिंग सभी मिलके करने का एक निरने हुआ और लोकों को ये मालूम करना ज़रूरी समझे कि गटबंदन के लोक अगर एक मंच पे नहीं आएंगे तो लोकों को इसके बारे में पूरा इसको जो उनको माहिती मिलना है या मालूमाद होना है वो नहीं होगा इसलिए सभी ने माना और सभी लोक मिलके ये दिरने लिए है ये एक बहुत अच्छी बात है कि हमारी मीटिंग कम से कम दो तीन घंटे चली दूसरा चीज जो हमारे 142 लोग MPs अब तो 101 हो गए शायद तो इतने MPs को जो सदन के बाहर डाल कर सदन जो BJP के सरकार चला रही है इसको कंडम करते हुए हमने एक resolution पास किया कि ये undemocratic है और लोगतंत्र के खिलाफ है और लोगतंत्र को अगर बचाना है तो हम सब लोग मिलके लड़ना होगा और इस लड़ाई के लिए सभी लोग तयार है और ये पहली बार है हिंदुस्तान के इत्यास में democratic एक process में कि जो मुद्दा हमने house में उठाया था वो कोई गलत मुद्दा ने था वो मुद्दा ये था कि जो लोग सदन के अंदर आए वो कैसा आए और किसने उनको लाया और किस डंट से वो सब तरफ जाके slogan दिये सभी किये लेकिन उनके जो मुद्दे थे वो लोकसभा में उन्होंने अपने आवाज से उठाया था हम पहले से भी यही कहे रहे हैं कि हो मिनिस्टर या प्राइमिनिस्टर सदन में आईए जो घटना ए घटी है उसके बारे में सदन को अवगत कराईए मालूमात कराईए लोकसभा को और राज्यसभा को लेकिन उन्होंने नहीं माना मेरे को समझ में नहीं आथा सदन इदर चल रहा है ये लोग आमदाबाद में बिल्डिंग इनोकरिशन जाते हैं सदन इदर चल रहा है मोदी जी अपने कांसूल्शी में जाके घूमते हैं ये क्या है ऐसा कभी नहीं हुआ सदन यहां देश में रहे के और सभी तरफ अपने भाशन देने लगे लेकिन फार्नमेंट में क्यों नहीं आए लोकसभा और राजसभा में क्यों नहीं आए तो ये जो उनकी मनशा है कि डेमोकरसी को खतम करना अगर नहीं गये तो क्या होने वाला को कौम पूछने वाला है और यहां तक कि 151 लोकों को सस्पेंट करके भार जो निकाले ये पहला इंसिडेंट है कि देश में इतने लोकों को आज तक किसी ने सस्पेंट नहीं किया था ये सरकार ने प्रोच्चा देकर सस्पेंट करने के लिए लगाए ये बरी बुरी बात है और इसके लिए हम लड़ेंगे मैदान में जाएंगे और जो आज प्राइम मिनिस्टर और होम मिनिस्टर समझ रहें कि हमारे शिवाए हिंदुस्तान में और कोई भी नहीं हमी उकमत करने के लाइक है ये उनका समझ है इस समझ को कतम करने के लिए हम सब एक होए हैं एक होकर ये आज बहुत निर्णे लिए हैं एक तो एक सो एकावन लोकों के बारे में और दूसरा जो है सब मिलके सब मिलके प्रोटेस्ट करना और आल इंडिया प्रोटेस्ट 22 तारिक को 22 डिसंबर को ये जितने भी सस्पेंशन हो गए उनके बारे में ये चलेगा और तीसरी बात ये है कि जो इंडिया गट बंदन का एक मुद्दा है कि सभी लोग और यहां वक्ते एक छोटी सब्रेक का जल्द हज़र होंगे प्रक्राउा हो और Hm झीव मं खब हमें जे एक सावogen खूश बंद माने का जोग्वादा